Hi everyone, अगर आप NEET और JEE की तयारी कर रहे हैं तो syllabus completion के साथ-साथ revision की importance आप सब लोग जानते हैं और जब बात हो revision की, तो बहतरी notes आपके पास होने चाहिए अब आप में से कुछ बच्चे कहते हैं कि sir, notes कैसे बनाने हैं या notes बनाने का हमारे पास समय ही नहीं होता है जब हम notes बनाते हैं तो practice रह जाती है, practice करते हैं तो notes रह जाते हैं तो फिर revision करें कैसे और ऐसे में फिर revision का backlog बढ़ता चला जाता है और ultimately हम stressed हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं तो आपकी इन सभी problems का मेरे पास से एक रामबान एलाज मैंने थोड़ी मेहनत करके आप लोगों के प्यार से बहतरीन पूरी physics के short notes तयार किये हुए हैं और वही मैं आज इस वीडियो के माध्यम से आपके सामने introduce करने जा रहा हूँ अगर बेरियोन के परिवार पर आप नए हैं तो पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को spread करना आपने सभी दोस्तों के साथ ताकि सब तक ये notes पहुंच चके free of cost है, महनत मेरी है लेकिन हर एक बच्चा इसका benefit ले सके बेटा यही मेरी बस ख्वाईश है electromagnetic induction का example आपको दिखाता हूँ आप देख सकते हैं beautiful handwritten notes से बेटा colorful diagrams है fun element भी मैंने यहाँ पर थोड़ा सा introduce किया है ताकि आपको परतेवक्ट चीज़े boring ना लगे पाँच से दस मिनिट में पूरा chapter आपका revise हो जाएगा तो जहां कहीं से भी आप पढ़ रहे हैं किसी भी institute से आप पढ़ रहे हैं आपने chapter complete अगर कर लिया तो पाँच दिन दस दिन के बाद अगर आपको revise करना है तो पाँच से दस मिनिट का समय दीजिएगा और सारा कुछ revise हो जाएगा बिटा इन notes की खास बात ये है कि इसमें examples भी involved हैं जिससे आपको concept depth में समझ आएगा यहने कि superficial notes नहीं हैं crisp है, precise है लेकिन detailed है बिटा ठीक है तो ये बहुत सारी चीजे हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं electromagnetic induction में और हर एक बात को detail में लिखने की कोशिश की गई है, समय कम से कम आपका लगे इस बात का मैंने विशेश ध्यान रखा है, बाकि आप लोग जब read करेंगे, पढ़ेंगे ये notes आपको कितना फाइदा कर रहे हैं, ये आप मुझे comment करके बताएंगे बिटा, चीक है तो जैसे अगर हम बात करें self inductance की, तो मैंने उसके questions भी यहाँ पर solve करके रखे हैं चैप्टर के सारे concept एक साथ आपके revise हो जाएंगे, यानि कि आपको बार-बार केवल notes नहीं पढ़ने हैं, आपको कुछ अच्छे questions solve करने जिससे आपका revision हो जाएगा और आपकी practice भी हो जाएगी, electromagnetic induction के बाद यहाँ पर यह alternating current के notes चल रहे हैं, so this is all from my side बिटा, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि questions भी मैंने इसके साथ डाल रखे हैं, और उन questions में explanation भी है, यानि कि solution के साथ आपको questions मिल रहे हैं, अब यह notes मिलेंगे कहाँ पर, तो य यहाँ पर मैं अपनी notes की इस link को pin कर दूँगा, वहाँ से आप download कर सकते हैं, बहतरीन पढ़ाई करिये, जबरजस्त revise करिये, और अपने माबाप का, अपने काउं का, अपने कजबे का, अपने शहर का, अपने भारत का नाम रोशन करिये, wish you all the very best, bye bye, take care.